बैसे तो हमारे देश भारत में कई ऐसे मंदिर हैं जो इस्थापतिक अलागा नमुना हैं और जिनकी बनावट देखते ही बनती हैं लेकिन दक्षिन भारत के प्रमुफ मंदिरों में लेपाक्षि मंदिर की विशेष्टा बहुत अलग है दक्षिनी आंद्रपदेश के अनन्दपूर जिले में हैं ये मंदिर और मंदिर हैंगिंग पीलर टेंपल भी कहलाता है इसकी सबसे बड़ी विशेष्टा ये है कि ये सत्तर खंबो पर खड़ा हुआ है और एक भी खंबा जमीन को नहीं चूता है सारे खंबे हवा में चूलत रहे हैं वर्षों पहले एक खंबा जमीन पर टिका हुआ था लेकिन एक ब्रिटिश इंजीनर ने इसका रहाज से जानना चाहा और इस कोशिश में इस एक मातर खंबे का भी जमीन से समपर तूट गया माना जाता है कि यहां लटके हुए कंबो के नीचे से एक कपड़ा निकालने पर परिवार में सुक शान्ती और समर्थी आती है मंदीर के बारे में जब जानकरी प्राप्त की गई तो पता चला कि यह रामाइन काल से जुड़ा है मंदर वीर भदर भगवान को समर्पित है वीर भदर दक्ष यग्य के बाद अस्तित्माया भगवान शिव का एक कुरू रूप है इसके लावा यहाँ पर अर्दनारिश्वर, कंकाल मूर्थी, दक्षिन मूर्थी और त्रिप्रारिश्वर का रूप भी यहाँ तर्शनी है मंदिर के इतिहास के बारे में बताया गया है कि सोलवी सदी में इसका निर्मान हुआ था और पूरी तर से एक ही पत्थर पर इसे बनाया गया है तो जब भी आपको मुका मिले तो इस मंदिर को जरूर देखिए लेपाक्षी मंदिर की अनुपम चटा आपका मन महलेगी अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सेस्क्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जुड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे